पत्थर की बंदिश से भी क्या बहती नदियाँ रुकती है? पत्थर की बंदिश से भी क्या बहती नदियाँ रुकती है? हालातों की धमकी से क्या अपनी नजरें झुकती हैं? किस्मत से हर पन्ने पर किस्मत लिखवाना पड़ता है, किस्मत से हर पन्ने पर किस्मत लिखवाना पड़ता है, जिसमें मसाल सा जज्बा हो वो दीप जलाना पड़ता है, वापस आना पड़ता है, फिर वापस आना पड़ता है। आइए इसी उम्मीद के साथ आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKS OFFICIAL में। इसके पिछले क्लासेस में हम सभी Science Special Series का 28वां क्लास किए थे। सभी क्लास में आप सभी को स्टैंडर्ड क्वेश्चंस जो एएलपी के एग्जाम में आने वाले संभावित प्रश्न हैं, उन्हीं प्रश्नों को कराया जा रहा है। यह क्लास टोटली rrbalp पर फोकस किया गया है, जिससे आप अपनी एएलपी का एग्जाम आसानी से प्रिपेयर कर सकते हैं। क्लास को अंत तक देखें ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा इम्प्रूव कर सकें। यह Science Special Series आप सभी को कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि rrbalp technician से रिलेटेड जितनी भी डेली क्लासेस यहाँ होती हैं वह आप तक डेली मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश का कांच के प्रिज्म से प्रवेश करते ही सात घटकों में विभाजित होना डैश कहलाता है। ऑप्शन ए प्रकाश का अपवर्तन, ऑप्शन बी प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, ऑप्शन सी प्रकाश का प्रकीर्णन, ऑप्शन डी प्रकाश का अपवर्तन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग जल्दी से कमेंट कीजिए। देखिए, श्वेत प्रकाश का कांच के प्रिज्म से प्रवेश करते ही सात घटकों में विभाजित होना प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहलाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए, वर्ण विक्षेपण की घटना में प्रकाश किरण का विघटन सात रंगों में होता है, जिसमें सबसे ऊपर लाल और सबसे नीचे बैंगनी रंग होता है। ठीक है, वर्ण विक्षेपण जो होता है ये वर्ण विक्षेपण तरंगदैर्ध्य का व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्या होता है? व्युत्क्रमानुपाती होता है। जो डिस्पर्सन होता है यह व्युत्क्रमानुपाती किसका होता है? तो लैम्डा यानी तरंगदैर्ध्य का। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। देखिए, रंग मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं प्राथमिक और दूसरे होते हैं द्वितीय रंग। प्राथमिक रंग में क्या हो जाएगा? लाल, हरा और नीला, ये हो जाएँगे प्राथमिक रंग। कौन से रंग? तो ये प्राथमिक रंग हो जाएँगे, ये आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, देखिए, और द्वितीय रंग हो जाएँगे पीला, सियान और मैजेंटा। इतनी बात आप लोग को जाननी ही चाहिए। I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है H N O three plus K O H K N O three plus H two O उपरोक्त अभिक्रिया डैश का एक उदाहरण है। यहाँ पर एक आप लोग को अभिक्रिया दे दिया गया है रिएक्शन। इस रिएक्शन को देखकर आप लोग को बताना है कि यह कौन सी अभिक्रिया का उदाहरण है। ऑप्शन ए अपघटन अभिक्रिया, ऑप्शन बी रेडॉक्स अभिक्रिया, ऑप्शन सी उदासीनीकरण अभिक्रिया, ऑप्शन डी संयोजन अभिक्रिया। देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, आप लोग जल्दी से कमेंट कीजिए। देखिए जब अम्ल की अभिक्रिया, जो अम्ल होता है एसिड, एसिड की अभिक्रिया किसी क्षारक यानी बेस से कराई जाती है तो जो प्रतिफल होता है ये लवण और जल बनता है। ऐसी अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। जब भी अम्ल को किसी क्षारक के साथ अभिक्रिया कराएंगे तो प्रतिफल में लवण और जल का निर्माण होता है। ऐसी अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। I hope आप लोग समझ गए होंगे। उसी तरह मान लीजिए यहाँ पर संयोजन अभिक्रिया दिया है, तो संयोजन अभिक्रिया में दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक प्रतिफल का निर्माण करते हैं, उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। अपघटन अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो अपघटन अभिक्रिया में ऊष्मा, प्रकाश या विद्युत के प्रभाव द्वारा दो या दो से अधिक घटकों में टूटना, ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है अपघटन अभिक्रिया। रेडॉक्स अभिक्रिया क्या है? तो रेडॉक्स अभिक्रिया में ऑक्सीकरण और अवकरण दोनों होते हैं, जिसे हम लोग रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति P, धारा I, प्रतिरोध R और विभवांतर V के बीच गलत संबंध की पहचान करें। इसका राइट आंसर क्या होगा, आप लोग कमेंट कीजिए। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, चारों में से कोई एक गलत दिया गया है, उस गलत संबंध का पहचान करना है। तो देखिए P equal to I R square, ये गलत हो जाएगा। ये जो संबंध दिया गया है शक्ति, धारा और प्रतिरोध और विभवांतर के बीच, ये गलत हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछा है कि गलत संबंध का पहचान करें, तो गलत संबंध ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, देखिए शक्ति जो है यह कार्य करने की दर को कहा जाता है। ठीक है, तो P equal to V square by R ये सही है, P equal to I square R ये भी सही है, P equal to V I, ये तीनों क्या है, सही है। किसके किस संबंध, तो शक्ति, धारा, प्रतिरोध और विभवांतर के बीच का संबंध, ये तीनों सही है। ठीक है, देखिए शक्ति बराबर क्या होता है, P equal to होता है कार्य बटा समय, यानी वर्क बाई टाइम। ये आप लोग को याद होना ही चाहिए, जिसे हम लोग F S cos theta by T कहते हैं। इसी को, इसी को क्या कहेंगे, तो F S cos theta by T. ठीक है, इसी को हम लोग कहते हैं। तो शक्ति बराबर होता है विद्युत ऊर्जा बटा समय भी होता है, और I R into I equal to I square R इसका क्या हो जाएगा, सही संबंध हो जाएगा। देखिए विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक किलोवाट, मेगावाट ये सब होता है, ये आप लोग याद रखिएगा। शक्ति आया इसलिए शक्ति से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं मैंने आप लोग को बता दिया। बहुत बार पूछता है एग्जाम में कि एक किलोवाट इक्वल टू कितना होता है, तो एक किलोवाट बराबर होता है दस का पावर तीन वाट, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और उसी तरह एक मेगावाट इक्वल टू कितना होता है, तो दस का पावर छह वाट, ये आप लोग याद रखिएगा। एग्जाम में बहुत डायरेक्ट इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोलीय दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच की दूरी कितनी होती है? ठीक है, ध्रुव और फोकस के बीच की दूरी कितनी होती है यह पूछा गया है। देखिए गोलीय दर्पण कोई भी हो सकता है, ठीक है, अवतल दर्पण भी होते हैं और उत्तल दर्पण भी। तो चलिए पहले हम लोग ड्रॉ करके देख लेते हैं। मान लीजिए ये है उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, ठीक है, इसके बीच का ये जो है ये है पोल, ठीक है, ये हम लोग पोल यहाँ पर हो गया, ये फोकस, ठीक है, और ये हो गया इसका त्रिज्या, ठीक है। तो इस पे अब मान लीजिए बोला है कि गोलीय दर्पण के ध्रुव और फोकस, ये है पोल, पोल जो है ध्रुव और फोकस, इन दोनों के बीच की ये जो दूरी है, इस दूरी को पूछा है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच की दूरी को कहते हैं आर बाई टू, क्या कहते हैं, आर बाई टू, ठीक है। देखिए गोलीय दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच की दूरी होती है रेडियस का आधा, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग समझ गए, इसलिए मैंने चित्र बना दिया यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक उत्तल लेंस वस्तु के आकार के दोगुनी आकार का वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब निर्मित करता है, लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन किसके बराबर है? Option one, one by two, option B minus two, option C two, option D minus one by two. तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए। जो लेंस होता है, लेंस द्वारा उत्पन्न जो आवर्धन यानी मैग्निफिकेंस होता है, इसका फॉर्मूला क्या है? तो इसका फॉर्मूला है we by you, यानी प्रतिबिंब दूरी बटे वस्तु की दूरी। तो हम लोग इसको कैसे लिखेंगे, मैग्निफिकेंस इक्वल टू कितना है, यहाँ पर दो गुनी आकार दिया है, तो क्या लिखेंगे, माइनस टू बाई एच यहाँ पर दिया गया है, वस्तु दूरी जो है यहाँ पर नहीं दिया गया है। तो प्रतिबिंब क्या बनेगा, प्रतिबिंब हमेशा क्या बनेगा, तो प्रतिबिंब हमेशा उल्टा बनेगा, ठीक है। और इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा माइनस टू, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर माइनस टू हो जाएगा। ठीक है, देखिए लेंस द्वारा जो उत्पन्न आवर्धन होता है we by you, ठीक है, और इसी पे हम लोग क्या किए, इस सूत्र के ऊपर बैठा दिए जो दिया गया है, जो लेंस में वस्तु के आकार के, जो उत्तल लेंस वस्तु के आकार के दोगुनी आकार का वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब निर्मित करता है, तो लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन किसके बराबर होगा, तो माइनस टू के बराबर होगा। I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश के पौधे की पत्तियों में मेथनोइक अम्ल होता है। ऑप्शन ए इमली, ऑप्शन बी संतरे, ऑप्शन सी टमाटर, ऑप्शन डी बिच्छू बूटी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए। देखिए जो बिच्छू बूटी होता है, ये बिच्छू बूटी के पौधे की पत्तियों में मेथनोइक अम्ल पाया जाता है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, देखिए इसे डंक मारने वाले पौधे के रूप में भी जाना जाता है। किसको, तो ये बिच्छी बूटी के पौधे को डंक मारने वाला पौधा के नाम से जाना जाता है। इसका रासायनिक नाम क्या है, इसका रासायनिक नाम हो जाएगा आर्टिका डायोफा। क्या इसका नाम है, रासायनिक नाम आर्टिका डायोफा, ये आप लोग याद रखिएगा। देखिए बिच्छू बूटी जो पौधे होते हैं इसके बहुत सारे उपयोग हैं, जैसे यह प्रेगनेंसी में सहायक होता है, ठीक है, यह मूत्र रोग की दवा बनाने में प्रभावी होता है। कौन सा, बिच्छू बूटी का पौधा। इसके सेवन से मनुष्य के शरीर का संक्रमण से बचा रहता है। तो इतनी बात आप लोग को याद रखनी चाहिए। चलिए और एक यहाँ पर दिया है मेथनोइक अम्ल। तो मेथनोइक अम्ल का सूत्र क्या होता है ये आप लोग जान लीजिए। तो मेथनोइक अम्ल का सूत्र होता है एच सी ओ ओ एच, ये मेथनोइक अम्ल का सूत्र होता है। और इमली देखिए, इमली का रासायनिक नाम क्या है, तो इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है ये पूछता है एग्जाम में। तो इमली में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। कौन सा अम्ल पाया जाता है इमली में, तो इमली में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। और संतरे में, संतरे में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। तो इतनी सारी बात आप लोग को पता होनी चाहिए। I hope आप लोग पूरे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समानांतर क्रम संयोजन में संयोजित की गई प्रतिरोधों के लिए इनमें से कौन सा कथन सत्य है? कथन एक, सभी प्रतिरोध दिए गए बिंदुओं के बीच संयोजित हैं। सभी प्रतिरोध दो दिए गए बिंदुओं के बीच संयोजित हैं। कथन दो, परिपथ का तुल्य प्रतिरोध व्यष्टि प्रतिरोध से अधिक होता है। कथन तीन, प्रत्येक प्रतिरोध के टर्मिनलों के बीच विभवांतर समान होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करके बताइए। देखिए जो समानांतर क्रम में संयोजन में संयोजित की गई प्रतिरोधों के लिए सत्य कथन यह हो जाएगा। कथन एक जो है ये सभी प्रतिरोध प्रतिरोध दो दिए गए बिंदुओं के बीच समायोजित होते हैं। बात सही है, तो ये कथन एक क्या हो जाएगा? कथन एक सही हो जाएगा। उसके बाद कथन दो क्या बोल रहा है? परिपथ का तुल्य प्रतिरोध व्यष्टि प्रतिरोध से अधिक होता है, ये गलत हो जाएगा। तो ये जो दूसरा कथन है ये गलत हो गया। तीसरा क्या है? प्रत्येक प्रतिरोध के टर्मिनलों के बीच विभवांतर समान होता है। सही बात है, विभवांतर तो समान होगा, तो ये कथन तीन सही है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, बी यानी कथन एक और कथन तीन सही है। I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन वन बाई टू है। लेंस द्वारा बने प्रतिबिंब की प्रकृति और तुलनात्मक आकार क्रमशः है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। देखिए, एक लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन हाफ है यानी वन बाई टू है, ठीक है, और लेंस द्वारा बने प्रतिबिंब की जो प्रकृति होती है ये तुलनात्मक आकार आभासी, सीधा और छोटा होता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए, आवर्धन क्षमता क्या होता है, अभी बताया मैंने, मैग्निफिकेंस इक्वल टू क्या होता है, we by you, यानी प्रतिबिंब दूरी बटे वस्तु दूरी। ठीक है, तो लेंस की शक्ति जो होता है वो फोकस दूरी का व्युत्क्रम होता है यानी उल्टा होता है। तो मैग्निफिकेंस क्या है, वन बाई टू, अतः प्रतिबिंब का आकार वस्तु का आधा होगा, आधा होता है। ठीक है, तो आवर्धन क्या है, आवर्धन क्षमता किसमें दिया गया है यहाँ पर देखिए, आवर्धन क्षमता यहाँ पर पॉजिटिव है, प्लस है, तो क्या होगा, तो प्रतिबिंब आभासी बनेगा, और आभासी बनेगा तो सीधा और छोटा बनेगा, ये आप लोग याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में डैश तत्व ज्ञात हैं जिनमें से डैश प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्व हैं। ऑप्शन ए 118 और 92, ऑप्शन बी 118 और 94, ऑप्शन सी 114 और 92, ऑप्शन डी 114 और 94। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए। आप लोग कमेंट नहीं कीजिएगा तो मुझे कैसे पता चलेगा कि आप लोग को कितने क्वेश्चन का आंसर पता है, आप लोग की तैयारी कैसी है, कैसे पता चलेगा, इसलिए आप लोग कमेंट जरूर करें। ठीक है, देखिए वर्तमान में 118 तत्व ज्ञात है। कितने तत्व ज्ञात हैं? तो 118 यानी 118 तत्व ज्ञात हैं, जिनमें से 94 जो होते हैं ये प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्व हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। वर्तमान में 118 तत्व ज्ञात हैं जिनमें 94 प्राकृतिक रूप से यानी नेचुरल रूप से पाए जाने वाले तत्व हैं। ठीक है, देखिए तत्व सामान्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है धातु, दूसरा है अधातु और तीसरा है उपधातु। क्या है? उपधातु। ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और तत्व पदार्थ का शुद्धतम रूप है। धातु आधुनिक आवर्त सारणी के बाएं भाग में स्थित होते हैं। धातु कहाँ स्थित होते हैं? तो धातु बाएं भाग में स्थित होते हैं आवर्त सारणी के, और अधातु आधुनिक आवर्त सारणी के दाएं भाग में स्थित होते हैं। और उपधातु तत्वों की संख्या कितनी है? देखिए अधातु तत्वों की संख्या 22 है। कितनी है? अधातु तत्वों की संख्या 22 है, ठीक है। और उपधातु तत्वों की संख्या कितनी है? तो 7 है। ये आप लोग याद रखिएगा, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्यों में सामान्य प्रकुंचन यानी सामान्य जो प्रकुंचन यानी सिस्टोलिक और अनुशिथिलन यानी डायसिस्टोलिक दाब यानी प्रेशर क्रमशः डैश होते हैं। इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए, ठीक है। ये ऑप्शन दिए गए हैं, ये ऑप्शन देख के आप लोग जल्दी से कमेंट कीजिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। देखिए मनुष्यों में सामान्य प्रकुंचन यानी जो सिस्टोलिक होता है यह और अनुशिथिलन यानी जो डायसिस्टोलिक होता है यह क्रमशः 120 एम एम एच जी और 80 एम एम एच जी होता है, यानी 120 बाई 80, ठीक है, 120 बाई 80। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। जो ब्लड प्रेशर हम लोग मापते हैं तो कितना होता है 120 बाई 80, ये नॉर्मल है, ठीक है। देखिए ब्लड प्रेशर हृदय की बार बार पंपिंग के कारण जो ब्लड जो वेसल्स हैं उनके दीवारों पर पड़ने वाले दाब को ही हम लोग ब्लड प्रेशर कहते हैं, ठीक है। और ब्लड प्रेशर को हमारे शरीर के कुछ स्थानों पर महसूस किया जा सकता है, जैसे हाथ की कलाई। आप लोग देखे होंगे कि डॉक्टर हाथ के आपके रिस्ट के वहां पर, कलाई के वहां पर महसूस करते हैं, वो पता लगाते हैं। क्या पता लगाते हैं? तो हमारा ब्लड प्रेशर, ठीक है। यदि कोई व्यक्ति लगातार उच्च रुधिर दाब यानी हाई ब्लड प्रेशर 150 बाई अगर 90 एम एम के ऊपर से पीड़ित है तो यह अवस्था हाइपरटेंशन कहलाता है। ये बात आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। अगर आप क्लास अंत तक देख रहे हैं तो कमेंट में बताएं कि टॉप 10 प्रश्नों में से आप कितने प्रश्नों का सही सही जवाब दिया है। अगर कोई क्वेश्चन में डाउट है तो कमेंट जरूर करें। मन लगाकर पढ़ाई करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।